Hello friends, official computer work and trick channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ms Word के अंदर हम जब भी हम अपने कमांड को लगाते हैं, जैसे कि मैं ये लगा देता हूँ यहाँ पे बराबर आर एन डी रैंड कोष्टक चालू कोष्टक बंद, और मैं इसको एंटर करता हूँ, देखता हूँ हमारी जो rand command है ये वर्क नहीं कर रही है। तो ये हमारे सिस्टम में setting की वजह से होता है। जब हम setting को कहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं वही मैं आज आपको इस video में बताने जा रहा हूँ। तो इसके लिए हमें सबसे पहले हमें इस ऑप्शन पर आना होगा वर्ड के। वर्ड के ऑप्शन पर आने के बाद में हमारे यहाँ पे सबसे लास्ट में लिखा हुआ है वर्ड ऑप्शन, हमें इस पर क्लिक करना है। और इसके अंदर हमारे पास में थर्ड ऑप्शन है ग्रुपिंग। इसके अंदर जाने के बाद हमें यहाँ पे ऑटो करेक्ट ऑप्शन है जिस पर हमें क्लिक करना है और इसके अंदर हमें यहाँ पे ऑटो करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जैसे हम ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, इसके अंदर हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। इसके अंदर हमारे यहाँ पे लास्ट में replace text as you type, यानी जो भी हम टेक्स्ट टाइप करते हैं वहाँ पे रिप्लेस होना चाहिए, जिसको यहाँ से हम चेक बॉक्स को ऑन कर देते हैं और इसको ओके कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से भी हम इसको ओके कर देते हैं। उसके बाद हम वापस अपनी rand command को टाइप करते हैं और एंटर करते हैं, देखते हैं हमारे ये जो कमांड है वर्क करने लग गई है। जो चलिए दोस्तों, इसको मैं एक बार से वापस से बंद कर देता हूँ। Word option, grouping, auto correct option और चेक बॉक्स में यहाँ से अनचेक कर देता हूँ और ओके ओके। फिर वापस मैं अपने यहाँ पे कमांड लगाता हूँ बराबर R N D command enter. देखेंगे कि हमारे कमांड वापस वर्क नहीं कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, एक बार मैं इस फाइल को क्लोज कर देता हूँ और फाइल को ओपन कर लेता हूँ वापस ms Word की। वापस मैं एक बार यहाँ पे कमांड लगा देता हूँ, देखते हमारी कमांड वापस वर्क नहीं कर रही है। तो हम वापस आते हैं अपने ऑप्शन पे, word option, grouping, auto correct option और इसके अंदर हमें यहाँ पे ऑटो करेक्ट ऑप्शन है, हमें इस पर क्लिक करना है। और इसके अंदर हमारा ऑप्शन है replace text as you type, हम इस पर क्लिक करके चेक बॉक्स को राइट किया इसको ऑन कर देते हैं और ओके करते हैं। फिर ओके, फिर वापस हम अपनी कमांड लगाते हैं रैंड, देखते हैं हमारी कमांड वर्क करने लगी है। तो दोस्तों इसी तरह से हम अपने ms Word के अंदर किसी भी कमांड को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आया हो वीडियो को लाइक जरूर करें और आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं।